Hello students, welcome to Harshita commerce classes. मैं हर्षिता गुप्ता। आज के हमारे लेक्चर का topic institutional framework for business है। मैंने 60 मोस्ट Important MCQs लिए UNIT II से रिलेटेड। UNIT II से रिलेटेड जो, अ, नोट्स की समरी है वो मैं ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ। आप उससे पहले नोट्स की पूरी समरी अच्छे से पढ़ लीजिए, उसके बाद आप MCQ देखिए ताकि आपको सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हों। चलिए अपने लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे ज़रूर कहूँगी कि अगर आपको मेरे, अ, वीडियोस जो है वो हेल्पफुल रखते हैं सो प्लीज़, अ, देखते ही मेरे वीडियो को लाइक कर दिया करिए, क्योंकि <laughs> मुझे ऐसा लगता है कि मेरे वीडियोस बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स देखते हैं, 2000 3000 स्टूडेंट्स देखते हैं, पर लाइक जो होता है वो 100, 150 या फिर 200 होता है। तो मुझे लगता है कि आपको अच्छे लग रहे हैं या नहीं लग रहे हैं, आपके लिए बेनिफिशियल हैं या नहीं है। सो प्लीज़ अगर आप मेरे वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल हैं तो उसको प्लीज़ लाइक कर दिया करिए। एंड अगर कोई क्वेरी है तो कमेंट में आप मेंशन कर सकते हैं ताकि मैं उसको अपने वीडियो में इंक्लूड कर सकूं। सो सेकेंड यूनिट का <coughs> जो भी टॉपिक था स्टूडेंट वो मैं ऑलरेडी इससे पहले वाले वीडियो में डिस्कस कर चुकी हूँ। सो आप उससे अपने, अ, पहले थ्योरी अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए, अगर कोई पॉइंट रह गया हो तो प्लीज़ उसको कवर कर लीजिएगा। चलिए अपने लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। अगर बात करते हैं SEBI की, तो SEBI इस्टेब्लिश हुआ था 1988 में और जो एक्ट पास हुआ था वो ट्वा-, 1992 में, आपको ध्यान रखना है। <coughs> देखिए स्टूडेंट, जो भी MCQ हैं वो मैंने जो इससे पहले थ्योरी डिस्कस की है उसी से रिलेटेड ही है सारे। तो जब आपके अगर कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे सो अगर आपको MCQ लर्न करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे कि देखिए थर्ड MCQ हमारा the objective of SEBI. SEBI के ऑब्जेक्टिव को मैंने इससे पहले वाले वीडियो में डिस्क्राइब किया हुआ है, तो वीडियो को मिस मत करिएगा, वो वीडियो ज़रूर देखिएगा वो, क्योंकि वो भी आपके लिए बहुत हेल्पफुल है। सो <coughs> ऑब्जेक्टिव की बात करें तो SEBI का जो ऑब्जेक्टिव होता है वो होता है प्रोटेक्ट करना, अ, हमारे इंटरेस्ट ऑफ इन्वेस्टर्स, रेगुलेट करना सिक्योरिटी मार्केट को and promote the development of the market. फिर नेक्स्ट ले लेते हैं regulatory body of the security exchange in India. So वो कौन सी है? SEBI है। Who appoint the chairman of SEBI? Central government, ये मैंने भी आपको बताया है। सो <coughs> ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट, uh, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस, जो हेड ऑफिस है वो कहाँ है? मुंबई में या बॉम्बे में, एक ही चीज़ है। SEBI has a 7 regional office. SEBI amendment, uh, जो अमेंडेड है जो है वो was introduced in 2003। Bull and bear, <coughs> bull and bear are speculators. इस स्पेकुलेटर्स का मतलब होता है सट्टा बाजार, ठीक है, तो <coughs> उसमें ये दो वर्ड्स यूज़ होते हैं। फिर बात कर लेते हैं नंबर ऑफ, recognise stock exchange in India. तो ये 21 number of stock exchange in India है। हालांकि ये जो क्वेश्चन है यूनिट थर्ड से रिलेटेड है, सो ये इंपॉर्टेंट है, सो मैंने इसमें लिया हुआ है। नेक्स्ट ले लेते हैं, यहाँ पे डैश पूछा गया है market where the existing security of a company are traded. So <coughs> existing security किस मार्केट में रहती है? प्राइमरी मार्केट में न्यू सिक्योरिटी रहती है, एग्जिस्टिंग मार्केट में सेकेंडरी मार्केट में एग्जिस्टिंग सिक्योरिटीज़ रहती हैं। से <coughs> नेक्स्ट है हमारा, यहाँ पे पूछा गया है कि dash is a process of admitting the security for trading on a recognise stock exchange. So listing, listing जो होता है is a process of admitting the security for trading. पहले जो भी सिक्योरिटी इशू होती है उनकी लिस्टिंग होती है। So member of stock exchange, जो स्टॉक एक्सचेंज के मेंबर्स होते हैं उनको हम लोग स्टॉक ब्रोकर्स कहते हैं। जो बाइंग और सेलिंग सिक्योरिटी <coughs> जो मतलब बाइंग और सेलिंग करते हैं security on the behalf of the investing public, उनको हम लोग कमीशन ब्रोकर्स कहते हैं। SEBI was <coughs> give a statutory status in a year 1992 by the act of the parliament. ये नॉन स्टैट्यूटरी है, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट ले लेते हैं, यहाँ पे पूछा गया है dash is an independent body to assist regulators और in framing the administrating regulating in the capital market like Finance Industry Development Council. तो एस आर ओ, ठीक है, एस आर ओ जो है <coughs> वो is an independent body to assist regulating in framing and administrating regulating in the capital market. फिर origination, underwriting and distribution are there three main services. ये मैंने आपको देखिएगा नोट्स में मैं भी मैंने आपको बताया, ये प्राइमरी मार्केट के मेन सर्विसेज हैं। IPO, this is very also be very very important. IPO stand for initial public offer. Underwriting, underwriters की अगर हम बात करें, charge a commission for their services is known as underwriting commission. ठीक है, स्टॉक ब्रोकर्स जो होते हैं means is a member of stock brokers, इसके मेंबर होते हैं स्टॉक एक्सचेंज के। Um, market makers <coughs> are intermediaries, जो मार्केट मेकर्स होते हैं हमारे इंटरमीडियरीज होते हैं वो किसके थ्रू अपॉइंट किए जाते हैं? Stock exchange to buy and sell its security at the time as per agreed contract. ठीक है, ये जो 20 स्टूडेंट क्वेश्चन है ये यूनिट 1 का है, कंट्रोल दी मनी मार्केट। देखिए जो मार्केट होती है वो टू टाइप की होती है, money market and capital market. तो मनी मार्केट रेगुलेट की जाती है आरबीआई के थ्रू और कैपिटल मार्केट रेगुलेट की जाती है एस SEBI के थ्रू। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट ले लेते हैं <coughs> Q I P. Q I P he stands for qualified institutional placement. M M M P का <coughs> फुल फॉर्म है money market mutual, mutual funds.
देखिए insider trading means, insider trading का मतलब क्या होता है कि taking advantage of the internal price sensitivity information for trading. जैसे कि मान लीजिए हमने आपको बताया भी था SEBI में इनसाइडर ट्रेडिंग जो है वो प्रोहिबिट है, मतलब मना है, और उसी को SEBI कंट्रोल करता है। मतलब अंदर में से मान लीजिए कंपनी में कोई डायरेक्टर है या मैनेजर है, वो इनसाइडर ट्रेडिंग कर रहा है, प्राइजेस बता रहा है, तो दे आर नॉट अलाउड, ठीक है। सो ये आपको ध्यान रखना है। The <coughs> fraudulent and unfair trade practice are related to the security market regulation in 2003 was passed to prohibit. किस चीज़ को प्रोहिबिट करता है? मैनिपुलेशन ऑफ द प्राइस या फिर मिसलीडिंग स्टेटमेंट को प्रोहिबिट करता है। नेक्स्ट ले लेते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे dash mutual fund investment sorry investment instrument deal with the unit that are purchased or redeemed throughout the year. So open ended, ठीक है, open ended mutual funds invest instru-, uh, instruments deal with the unit that are purchased or redeemed throughout <coughs> the year. Close ended में क्या होता है स्टूडेंट्स, जो Mutual funds होते हैं they are deal with the unit can, uh, be purchased during the initial period only and redeem the specified maturity date. मतलब ओपन मार्केट में क्या होता है, हम पूरे साल में कभी भी उसको रिडीम कर सकते हैं, बट, uh, क्लोज एंडेड में क्या होता है, रिडीम जो होता है वो स्पेसिफिक मैच्योरिटी डेट पे ही होगा। नेक्स्ट ले लेते हैं purchase and redemption of open ended mutual funds are done at the net assets value, ठीक है, नेट एसेट्स वैल्यू पे रिडीम होते हैं। Mutual funds scheme that provides capital appreciation through the investing their money majorly in quick equity stock is called growth fund. उनको क्या कहते हैं हम लोग, ग्रोथ फंड कहते हैं। नेक्स्ट है, अच्छा स्टूडेंट ये जो क्वेश्चन है ये मेरा यूनिट वन से रिलेटेड है, जो कि मैंने उसमें नहीं ले पाई थी तो मैंने इसमें ले लिया क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। जो किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम है स्टूडेंट ध्यान रखिएगा, ये regional rural bank and commercial bank से रिलेटेड है। यहाँ पे देखिए मैंने नोट्स में आपको बताया भी, एक्सप्लेनेशन भी दिया उसका, क्योंकि किसान क्रेडिट कार्ड जो है provide affordable credit for the farmers in India, ठीक है, इसीलिए ये रीजनल रूरल बैंक से रिलेटेड है एंड इसको गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया था नाबार्ड के थ्रू, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। एक और स्टूडेंट्स पे नेक्स्ट देखिए कि to regulate scam in the Indian capital market, so उसको क्या कौन रेगुलेट करता है, SEBI रेगुलेट करता है, जैसे कि यहाँ पे आपको देखिए नोट्स में मैंने एक्सप्लेन भी किया हुआ है। नेक्स्ट लेते हैं SEBI का, SEBI के बारे में कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं, आपको बताना है कि करेक्ट ऑप्शन कौन सा है। तो protection, SEBI protection to the interest of the investors करता है ये काम, ठीक है, ये आपको पता है कि SEBI का काम ही यही होता है कि इन्वेस्टर्स के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना। And SEBI is not a constitutional institution, right. SEBI Regulation and development of the security market, yes, and registering uh, the collective investment plan of the mutual fund and its regulate, yes. So all of these is the right answer. <coughs> Former merchant banking activity in India कब से स्टार्ट है? 1969 से। A merchant bank is a financial institution conducting money market activities. तो लीडिंग हो गया आपका अंडरराइटिंग, financial एडवाइस या फिर Investment सर्विसेज, ये सारी सर्विसेज हमारी Merchant बैंक के थ्रू की जाती हैं। Merchant banking along with the management of the public issue and loan syndication covering activities. So उसमें कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ कवरिंग होती हैं? Um, project counselling, portfolio management, management counselling and merger and amalgamation of the corporate firm. ये चार एक्टिविटी, uh, स्टूडेंट्स इसमें इंक्लूड होती हैं। <coughs> सिक्योरिटी और एक्सचेंज की जो एक्टिविटी है वो SEBI में होती है, इसलिए इसमें नहीं होती है। Merchant बैंक जो फर्स्ट टाइम वर्ड यूज़ हुआ था वो यूके में हुआ था। एंड, uh, मनी मार्केट, ये भी स्टूडेंट फर्स्ट यूनिट का है बट ये इंपॉर्टेंट है और ये रह गया था उसमें, सो मैंने इसमें डिस्कस कर लिया। मनी मार्केट के जो इंस्ट्रूमेंट हैं वो कॉल मनी मार्केट है, ट्रेजरी बिल्स हैं, कॉमर्शियल बिल्स हैं, कॉमर्शियल पेपर हैं और, uh, सीडी है मतलब सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट है एंड फॉरेन Investment पॉलिसी, सारे ही हैं, इसीलिए मैंने यहाँ पे एक ऑप्शन करके ले लिया है। सो ये सारे जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं वो मनी मार्केट के हैं। Merchant bank is an organisation that, किसका ऑर्गेनाइजेशन है? So underwrite security for corporation, advise client on merger, involved in ownership of the commercial ventures. ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। Issue management is an important function of, issue management का जो Important फंक्शन है वो Merchant Bankers and lead managers का है, ये आपको ध्यान रखना है। Role of the merchant bankers, <coughs> merchant banker का क्या काम होता है? Mobilisation of the funds, promotional, uh, function और इनोवेशन फंक्शन। तो ये जो काम होते हैं Merchant Bankers के होते हैं। नेक्स्ट ले लेते हैं forty three, forty three MCQ में देखिए यहाँ पे पूछा गया है is an financial intermediaries. अब यहाँ पे वो financial Intermediaries के बारे में पूछा गया है जो हेल्प प्रोवाइड करता है mobilise and transfer capital, um, from those, uh, who possess it those who need it, तो उसको कहते हैं वेंचर कैपिटल। Credit rating कॉन्सेप्ट सबसे पहले कहाँ पे आया था? तो यूएसए में। हमने आपको ग्लोबली बताया भी था कि मोदी, स्टैंडर्ड एंड पुअर, तो दो तीन रेटिंग agencies हैं। अब हम यहाँ पे नेक्स्ट हमसे पूछा गया है कि जो underwriting of shares by the financial intermediaries is the kind of fund based activity. किस तरीके की एक्टिविटी होती है? फंड बेस्ड एक्टिविटी होती है। Minimum net worth of the first category of the merchant bankers 1 crore. Underwriting of the guarantee for marketable of share, किसके अंडरराइटिंग मतलब गारंटी होती है? शेयर्स, uh, Shares and debentures also, I think debentures, ठीक है, so shares and debentures also दोनों इसमें है। Mutual fund is very popular, कहाँ पे सबसे ज़्यादा पॉपुलर है सबसे हुआ? सबसे पहले यूएस में। A M F I stand for association of mutual fund in India. Small drop of water, ये तो एग्जाम्पल है कि स्मॉल ड्रॉप ऑफ वाटर में big ocean apply mutual fund. हम लोग क्या करते हैं, म्यूचुअल फंड क्या होता है, एक एग्जाम्पल है कि हम थोड़े थोड़े से पैसे उसमें डालते जाते हैं एक पूल मतलब एक उसमें, और हमें लास्ट में एक अमाउंट मिलता है, तो उसी का एक एग्जाम्पल इन्होंने लिया है। <coughs> नेक्स्ट ले लेते हैं ए एम आई मतलब association of mutual fund in India was सबसे पहले स्टार्ट हुआ था नाइनटीन फिफ्टी, 1995 में, ठीक है। इसको कौन कंट्रोल करता है? म्यूचुअल फंड कंट्रोल करता है। स्मॉल जो investors gateway to enter into the big company, उनको कहते हैं mutual funds. Next, rating are express code number. Rating किसके थ्रू हम लोग करते हैं? कोड नंबर जो ए ए ए है वो रिफर्स है highest security. Rating is only guidance and not recommendation. Recommendation नहीं होता, ये गाइडेंस होती है, एक ओपिनियन होता है, ठीक है। क्रिसिल कब जो है वो स्टार्ट हुआ था 1988 में, कैरा जो हमने आपको रेटिंग एजेंसी 1991 में, और केयर जो है वो 1993 में, ये आपको ध्यान रखना है। सो ये इंपॉर्टेंट MCQs हैं, ये UNIT II से रिलेटेड है। आप UNIT II के दोनों वीडियोस देखिएगा, इससे पहले मैंने थ्योरी का वीडियो अपलोड किया है उसको ज़रूर देखिएगा ताकि ये वीडियो आपको क्लियर हो। सो आई होप इसके साथ आपकी सेकेंड यूनिट भी प्रिपेयर हो जाएगी। थर्ड यूनिट का वीडियो भी मैं जल्दी ही अपलोड करूंगी। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छे लगते हैं लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए एंड मेरे चैनल को शेयर करिए। पेपर के बाद रिव्यू ज़रूर करिएगा कि मेरा जो वीडियो है।